राधे राधे दर्शकों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर रिष्टे को खुशहाल बनाने की तरीके जानने हैं अगर आपको तो आप बहुत ही सही वीडियो पे आए हैं बिना समय कवाई आई ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं यदि आपके घर के गए और प्यार को किसी की नजर से लग गई है आपके घर में बहुत अन्बन सी होती रहती है आए तिन परीजनों में लड़ाई जगड़ा हुदा रहता है तो आप इस वीडियो में बताए गए उपाय को अपने पूरी श्रधा से कनुदर्शकों मैं आपको सौप्रतिशत आरेंटी देती हुँ कि आपकी जो इक्षा हैं वह अवश्य होनी होंगी आपकी परवार के बीच सामन जस्य स्थापित होगा और जो लड़ाई जगड़े हो रहे हैं वह भी दूर हो जाएंगे आए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले बस आप से एक ही निवे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले तो आप उपाई के रूप में रोटी से जुड़े हुए जमतकारी उपाई को अपनाएं दो पहर के समय जब आप अपनी रसूई में पहली रोटी से के तो उसे गाए के लिए और अंत्म रोटी कुत्ते के लिए जरूर निकाल दे दर यह करना बेहद ही शुब माना गया है और उसे भोजन से पूर्व गाए और कुत्ते को खिलाने का प्रयास करें यदि यह संबब ना हो सके तो भोजन के उपरांत भी आप खिला सकते हैं किन्तु आपके चूले की जो पहली रोटी है वह गाए को खिलाए और जो आखरी कि क्याखा तथा स्वभाग्यीमें भी एवर्धी होgenिंगी आपके जो भी परेशानिया जो भी रास्ते में रुकावप्य है आपके व्यापार में भी व्रिद्धी होगी, इस उपाय को बेहदी लापकारी माना जाता है। हिंदु चोथे शास्त्र में गाय को पहली रोटी खिलाने से बहुत ही जादा फल की प्राप्ती होती है। अगर आपने हमारा वीडियो नहीं देखा है कि गाय को रोटी कैसे खिला है तो आप उस वीडियो को भी अवश्य देखें। आपको लिंक आई बटन पे मिल जाएगा दर्शको। आशा करती हूँ आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो। कृप्या इस वीडियो को लाइक अवश्य करें। कोई भी प्रशन हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। रादी रादी आप सभी का मंगल हो।